नमस्कार, गईकाल सांजना पांच बाग्या थी आज सांजना पांच बाग्या सुधी 24 कल्लाक मां गुजरात मां 364 पॉजिटिव केसिस COVID-19 ना आध्या छे आनी साथे एक बहुत सारा समाचार छे कि 366 जेटला लोको जे आपला तियां COVID-19 पॉजिटिव हता ट्रीटमेंट लेता हाता ए आजे बिलकुल साजा थे ने घरे पाच्छा गया छे 316360 आ 24 कल्लाक मांज ट्रीटमेंट लेती वखते साथ एवा लोको नुँ दुखद अफसान थयू छे कि जेमने आपने कई शके कि जेमना मृतियों नू कारण प्राथ्मिक रीते COVID हतू अने 22 सेवा लोको ना पण दुखद अफसान थया छे कि जे ट्रीटमेंट कोविड नी लेता हता पण एमनी पहले थी अन्य गंभीर को मॉर्बिड कंडिशन नी बीमारी हती अने आँ ट्रीटमेंट दर्मियान इमने कोविड नू पन संक्रमन थयू छे पची एनी ट्रीटमेंट लेता एक सेकंडरी कॉज ओफ डेथ तरीके पन रहू छे तो आजे अत्यार सुधी जे पॉजिटिव दर्दी कोविड बाते छे एनी संक्या 9,268 थाय छे अने जे स्टेबल पेशन्स चेटले जेने आपने अक्टिव कईये छे पई की 5,101 लोको बिल्कुल स्टेबल छे पन 49 लोको ग्रिटिकल छे वेंटिलेटरी कैर पर छे अने आज दिन सुधी एटले आजना 366 बतता अत्यार सुधी जे डिस्चार्ज थायला लोको छे एनू सरवाडो करिये तो 3562,3562 एवा लोको छे के जे बिल्कुल कोवेड नू संक्रमार थयू हतू पॉजिटिव हता हॉस्पिटल माँ ट्रीटमेंट लीदू हतू अने पछी बिल्कुल साजा थाईने डिस्चार्ज थेया आज ये आपनू डिस्चार्ज रेट पढखु बधीने 38.43 परसेंट छे आपनी डिस्चार्ज रेट छे टेस्टिंग नी संख्या पण एक लाख 22,277 थयू छे अत्यार सुधी अने छेल्ला 24 कल्लाख मां आपने 2770 जेकला टेस्ट्स करया छे आजे ACYBG एक अगत्यनी वात कहवाननू छे एक दुखद एक अवसान एक व्यक्ति नू जे थयू हतू एना बारा मां मीडिया मां पन थोड़ाक रुपोर्ट साव्या छे चौथी मेना रोज आ भाई जीसी आ रहा है अपनी जे कांसर रिसर्च इंस्टिट्यूट हतू एनी अंदर एबाँ अड्मिटेड हता अने इमनू त्यां ट्रीटमेंट थातू हतू पांच मिये ए एमने श्वासो श्वासमा ब्रेथलिस्नस नी तकलीफ पड़ी एटले एम वार्ड नंबर त्रण वार्ड मां शंकास्पद जेने कही है सस्पेशिस एटले जेने आपने कही है के सस्पेक्टिड केसिस छे के शंकास्पद होई के कदाच कोविड होई एमां एडमिट पन करया पांच मी तारीके एमनू जे स्वाब टेस्ट हतू ए नेगिटिव आवियू छे अने पची त्यां ट्रीटमंट केमके लेता साथ मी तारीके सवारे वेला एमनू दुखद अफसान थयू छे अने एमना केस पेपर उपर थी एमना जे फामिली मेंबर्स ना फोन नंबर मरता त्याना डॉक्टर्स आपड़ा सिविल ना जे डॉक्टर्स छे इ पड़ फोन बंद आवेलू हतु अने त्यार बात डोम मा पड़ बाहर तपास करवा मा आवी हती एमना कोई पड़ रिष्टेदार के फामिली मेंबर्स साथे ना हता कॉन्टाक्ट ना हतु थाई शक्यू अने पची बार्सो बेड ना कोल्ड रूम के जया आवा जे बोडी इसके जे मने कोई साथे ना होई क्लेम करना व्यक्ती ना होई त्या राकवा मा आवे छे ए रिते बोडी ने जे कोल्ड रूम छे मौच्यूरी छे त्या राकवा मा आवी होतु अने पची इमना फामिली मेंबर्स पची त्या थी आवता इमने त्या मौच्यूरी मा बताव हम आवियू अने इमने आइदेंटिफाय कर्यू छे एतले आ रीतनी विगत आ केसमा छे जे आजे शेर करवा मांगता आता विगत आजे साथे बीजा बेत्रण अगत्यनी बाबत पन कहवा मांगिये छे के आयूश मंत्राले तरफ थी आपने जे रोग प्रतिकारक शक्ती वध दहरवा माते आपने जे टोटल खासकरीने अम्दाबाद नी अंदर अलग-अलग विस्तारों मा आपने जे डिस्ट्रिब्यूशन करवानी कामगिरी करी छे खासकरीने आयूशना मेदिसन्स अग्ज्यार्मी तारीके बहरामपुरा दानी लिमडा मनीनगर जेवा विस्तार 335 जेकला किट्स आपने आप्या छे जे नी अंदर आ दवाओ पन छे अने साथे साथे बीजी पन इमने कोविद साथे जे लड़वा माते मास्क वगेरा एमा पन थोडिक विगत इमने किट्स मा आप्या छे 12 मी तारीके सरसपूर, खाडिया, गोमतीपूर, धरियापूर अने गुलबाई टेकरा जेवा विस्तारों मा आप्या रीते आयुश नी दवा ए एनी किट्स बनावी ने अने एज रीते तेर मी तारीके शापूर, असार्वा, जमालपूर, कालूपूर ना विस्तार मा पन आजे आयुश नी दवाओ छे समसम वती अने बीजी पन ट्रीटमेंट माटे नी जे दवाओ छे ए आपने खास देहरादून स्थित उत्तराखंड मा त्यां इंडियान आयेम पीसी एल इंडियान मेडिसेंस फार्मस्यूटिकल कॉर्पोरेशन लिमिटेर माथी एर दिस्ट्रिब्यूट करया छे साथे आपने चर्टी मार्च थी लईने अत्यार सुधी जे आयुश नी दवाओ नू डिस्ट्रिब्यूट करया छे एटले अत्यार सुधी अम्रुत पेई उकाळा जेने कहिये ए लाभार्थी आपने लगबग एक करोड पंचानू लाक उप लाभार्थियों ने एटले एटला डोजस आपने आपया छे अने रोग प्रतिकारक शक्ती वर्धक सम्षम नी वर्टी पंटेर लाक इको तेर हजार जेटला लोकों ने आपने डिस्ट्रिब्यूट करया छे अने होमियोपैथी नी जी मेडिसन छे आरसेनिकम आल्बम थर् आने आगेवानों ए बद्धाना उपस्ततिती पणायक खूब घणू आमा काम थयू छे आजे छेल्ले आपने बे खूब अज आपना माटे पॉजिट्व स्टोरीज के जेना लिधे आजे आखी गोवेड ट्वेंटी नाइटीन साथे नी जे लडाई छे एनी अंदर आपन आपने खूब सफलता मली शके एवी बे मोटी वस्तुव नुझे आपने प्रयोग औने प्रयास शरू करी छे एक तो छे एक इंजेक्शन तूसीली जुमाब आपने अलग अलग हॉस्पिटल्स मां केमके आनी खूब असर का रगता छे एने पण आपने मोटा प्रमाण में यूज करवानी एक शरूआत करी दी छे आना लिधे एवा पेशन्स के जे बहु गंभीर हालत मां छे एलोकोंने पन आना लिधे आ इंजेक्शन आपवा थी आ खूब किंती इंजेक्शन चे पन सरकारे एनू गईकाले अमारी मीटिंग मां लईने एने अप्रूफ पन करी पर्चस कमिटी मां अने पहला पन स्थानिक कक्षाय जे जे केसुज मां आपवा थी फरक पड़े एवी रीते डॉक्टर्स ने लागे छे ए बधा केसुज मां आ दवाई यूज करवानी प्रक्रिया आपने शरू करी छे साथे बीजा एक सारा समाचार छे के आपने ख्याल द्वारा जे सॉलिडेरिटी ट्रायल जे आपडा माननिया मुख्यमंत्री श्री ए खास आपडा माननिया यूनियन होम मिनिस्टर श्री अमित्षा साहब ने रिक्वेस्ट करी हती आने मुझा अब एनी पड़ आपने लाब एम्स नी टीम पर मोखली हती आपडा त्यां अन अने पेटंट धरावे छे एनी पड़ आजे पहुंची गई छे एटले हवे आपती कालती अने आनी पड़ खूब एफिकसी असरका रकता छे अने आपने मानिये छे आपनी धारना छे क्या आने यूस करवा थी आने एज रीते बीजी एक दवा पड़ आवी गई छे पॉजिटिव स्टोरी एक यंग लेडी छे अत्यारे वीडियो पं तमें जो शो दर्शना बेहन दिनेश भाई चोहान करीने इमना फादर एम्दाबाद मा इशनपूर मा रहा छे इमना फादर सौती पेला इमना घर मा पॉजिटिव हता पची आद दर्शना बेहन इमना ब डॉक्टर्स नर्स जे इमनु देख पाल कर्यू अने कई रीते साजा थाईने पाच्या घरे गया छे इमना अनुभव केवा आता इमने खूब त्याना टीम ने त्याना डॉक्टर्स ने अभिननदन पाठवया छे अने इमने सलाम पं कर्यू छे ए वीडियो पं आपने अने जेटलू बने आपणे आपणी इम्म्यूनेटी ने बूस्ट करवा माटे अने सोशल डिस्टंसिंग, मास्क पहरवानू अने हांड वॉश आबदी वस्तुओ एकदम रेगूलरली, सिस्टेमाटिकली आपणे फॉलो करिये तो चोकस आपणा आजू-बाजू एक सुर सिचुएशन कंट्रोल माच छे, काबू माच छे, नियंत्रण ही ठल छे, अने आजबी सी, डिस्ट्राज नी संख्या पण उत्रोतर घणी वधी रही छे, एनो अर्थ थाए छे के घणा लोको आमा बले इनफेक्ट थया होई, हवे साजा थेईने पाच्या घरे जाये छे, नमस्कार. नमस्ते मित्रो, मारू नाम दर्शना चोहार छे, अने हुँ पड़े कोरोना ने सस्पेक्ट बनी चुकी छू, मने पड़ कोरोना पॉजिटिव थाई चुकी छे, अने आजे हो तमारा सामे स्वस्थ या घरे बेठी छू, जस्ट बिकाज अवर डॉक्टर्स अवर स्टाफ, 25 अपरिल ना रोज मारा फाधर नो रिपोर्ट पॉजिटिव आयो होतो, अने तेमने अया थी सम्रस हॉस्टेल मा कॉरेंटीन करवा मा आवया था, अने ते पची हूँ मारो भाई, अने मारा मधर, के अमने पड़ करावा मा आवया, अने बिकाज फाधर नो रिपोर्ट पॉजिटिव आवय होतो, तो अमे लोको पड़ अपना संपर्क मा आवी ने पॉजिटिव थेयत चुक्या हता, तो हूँ मारा भाई अने मारा मधर, अमे त्रोणेव पची सिविल मा एडमिट हता, अने सिविल ना स् खरे-खर हूँ सल्यूट अप्पा मागू छू, के एलोकोई अमने इटली सारी ट्रेटमेंट आपी छे, इटली सारी हेल्प करी छे, त्रोल टाइम अमने जमवानू पूरू पाडियू छे, डरेक फैसिलीटी पूरी पाडी छे, दवाओ पण एमने समय सर आपी छे, अने त्यानू वाश्रूम वगेरे पण अमने खणू सारू एक होस्पिटल नी जे इमेज हती, तैना करता अमने घर जेओ वातावरान पूरू पाड़ानों पूरो प्रायास थायो हतो, अने खरे-खर हूँ डॉक्टर अने नर्स ने सल्यूट करू छू, के तेमने अमने जे कहत साजा छो, थोड़ा दिवसो मा, तमारों रिपोर्ट पर नेगेटीव आई जसे, कईज वाती थाओ तमें, आराम करो, इम्म्यूनेटी वधारो, मगजन शांत राखो, अने खरे-खर ते लोकों ना शब्दों ना काराणे, एक मनमा जे शक्तिया होती है ती, अने ए शक्ति इस और बेटर अल्वेस, थैंक यू, अमना आपे सामधियू, दर्शना बेहन दिनेश चौहान, एमनी जे स्वर वीती, एमने जे अनुभव कर्यू हतू, अज़ को विध पॉसितिव पेशंट, आप राज बार्सो बेदना सिविल हॉस्पितल मा, एमना अनुभव के वा र आखी टीम है, कई रीते इमने देख बाल राखी, कई रीते इमने पॉसितिव मनुभव पण, इमने कॉन्फिदेंस आपी आत्मविश्वास, आप यू के जरूर, COVID-19 साथे लड़ी ने जीती शक्षे, आपने सामधियू, आने आजे सवारे, मैं पण, सिविल हॉस्पितल म आपनी बद्धी जे नर्स छे, डॉक्टर्स छे, त्यानी टीम साथे खास इंटराक्ट करियू छे आवे डेली, आमें आरीते इंटराक्ट करता हो ये छे, आने एमा पण, जो यू के बद्धा जे स्पिरिट साथे, काम करी रहा छे, खरे खर, आपने बद्धाने इंस्पि पटेल एमनी साथे पण, एपन रोज त्या राउंज ले छे, आने इमना इन्पुट्स साथे आपने ना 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 हजी पण, काईक सुधारा वधारा होई तो करी रहा छे, आने सरकार बिल्कुल एच्छे छे, कि जे पण आपने प्रयासो करवा होई, we are trying our best to ensure कि जेटलू ब पण एक केस मां सरकार पूरी कोशिष्ट करी रहे छे, बाहर ना एक्सपर्ट्स ने पण लावी ने, तो अत्यारे जापे, आर इते दर्शना बेन ना एक खूबत सारा साफल या गाथा सांबढ़िया, इमना अनुभव पन सांबढ़िया, नमस्कार. नमस्कार, कल शाम के पांच बजे से आज शाम के पांच बजे तक गुजरात में कुल 374 जितने COVID-19 के पॉजिटिव केसे आए हैं, आज 316 जितने लोग बिलकुल ठीक होके इलाज हो गया उनका पूरा, जो COVID-19 पॉजिटिव थे और जिनकी चिकीचसा हो गई है और अब सफ पुर्वक उनका इलाज पूरा होने के बाद डिस्चार्ज होके घर वापस चले गए हैं, आज इन 24 घंटों में ही इलाज के दर्मियान साथ ऐसे लोगों का दुखद अफसान हुआ कि जिनका प्राइमरी कॉज ओफ डेथ है COVID-19 और बावीस ऐसे लोग हैं कि जिनका भी दुखद अफसान हुआ तो COVID जो है प्राइमरी कॉज ओफ डेथ नहीं है आज जितने टोटल पॉजिटिव पेशन्स हैं उन में से हमारे यहां जो ट्रीटमेंट ले रहे हैं 5101 ऐसे लोग हैं जो बिलकुल स्टेबल हैं और 49 39 ऐसे लोग हैं जो कृटिकल हैं वेंटिलेटर 1562 3562 और अगर इसी को हम as a discharge rate यानि के discharge होने की प्रतिशत किती हैं तो 38.43% प्रतिशत लोग हैं ऐसे के जो discharge होके वापस गये हैं बाकी जैसे हम देख रहे हैं बड़ी मात्रा में लोग अभी भी आक्टिव यानि के ट्रीटमेंट ले रहे हैं चिकीट सा दर्म्यान हैं ये अभी तक के जो कुल हमारे टेस्टिंग हो गये हैं एक लाख बाइस हजार दोसो सत्तानवे केसे हैं कि जिसमें टेस्ट हो चुका है और अगर हम इसका आज एक दो और पॉजिटिव चीजें आपके ध्यान पर रखना चाहते हैं एक तो आयूश प्रभाग के प्रयासों से खास करके अमदाबाद में जो हॉट स्पॉट है और खास करके जो हमारे कंटेन्मेंट जोन्स हैं उसमें वहां की लोकल टीम, म्यूनिसिपल कॉर्परेशन की टीम्स और हमारे आयूश के टीम्स के साथ बहुत बड़े पैमाने पर आयूश की दवाईयों का भी डिस्टिब वहां पर कर रही है, एक एक घर डोर टो डोर जाके सर्वेलंस का काम अमदाबाद में भी कंटेन्मेंट जोन में कर रहे हैं, वैसे ही बारा तारीक को 13,620 जितने कित्स का वितरन हुआ है और फिर तेरा तारीक को 17,495 कित्स का वितरन इस तरह से अगर इनका टोटल किया जा तो 50,490 कित्स के जिसमें आयूश की दवाई है, इसका वितरन हुआ है लोगों के इम्म्यूनिटी, रोग, प्रतिकारक, शमता बढ़ाने के लिए और इसमें भी खास आप लोग जानते ही हैं लेकिन फिर हम दोराना चाहेंगे कि सरकार ने खास खास प्रबंद किया हमारे म आनिया, Deputy CM साहब श्री नितिन पतेल साहब की नेतरुत्व में सरकार ने ये तै किया था कि ये दवाईयां और भी क्योंकि हमें बहुत ही बड़े पैमाने पर इसका डिस्ट्रिब्यूशन वगेरा अभी हम कर रहे हैं और गुजरात भर में लोगों की भी इसके लिए बहु तोरी टीम्स ने इसका पाकिंग किट्स बना के डिस्ट्रिब्यूशन किया है इसी तरह से अमृत पे उकाड़ा हमने जो डोस जितने लाभार्थियों को दिये हैं वन करोड एक करोड पंचानवे लाख एक्क्यासी हजार उपरांत लाभार्थी को दिया है और वैसे ही एक स पद्धती होमियोपथी की जिन लोगों को होमियोपथी में जादा रूची है श्रद्धा है और उनकी रोक प्रतिकारक शक्ती बढ़ाने के लिए आरसेनिकम आल्बम 30 potency वाली जो दवाई है उसका डिस्ट्रिब्यूशन भी एक करोड बारा लाख चौडानवे हजार से उ आम डेसीवीर के जिसकी अभी यूएस इटली अन्य राज्यों में अन्य राश्ट्रों में देखा गया है कि इसको यूज करने से कोविट 2019 की जो इसकी जो लडाई है पेशन्स में इसको यूज करने से काफी असरकारत नतीजा मिल रहा है तो अमदाबाद के भी और गुज अमदाबाद को भी इन्वॉल्फ किया गया है खास करके इसमें ये राम डेसीवीर यूज करने का निरने भी भारत सरकार के साथ ये किया गया था और आज ये दवाई हमारे हां पहुँच गई है तो अब ये राम डेसीवीर के जो गिलार USA का एक पेटेंट ड्रग है इसको यूज होगा वैसे ही एक बहुत ही महंगी एक इंजेक्शन है टूसीली जुमाब इसका भी अंतराश्ट्रिय स्तर पर देखा गया कि इसको यूज करने से भी डिजीज जो कोविर है इसमें से बहुत ही जो गंभीर पेशन्स हैं उनको बचाने में इसका बहुत अच्छा य और इसके नतीजे रिजल्ट्स बहुत ही एंकरेजिंग बहुत ही पॉजिटिव बहुत ही अच्छे उमदे रिजल्ट्स है इसके आउटकम्स तो ये भी हम आपको आने वाले दिनों में इसके जो साफल्य गाता है वो भी शेयर करेंगे आज फाइनली हम एक और भी अच्छ कोविट के और उसी तरह उनके घर में उनके भाई और उनकी माता श्रीद सभी पॉजिटिव निकले तो ये तीनों दर्शना उनकी माता और उनके भाई ये इन सब को सिविल हॉस्पिटल में अड्मिट किया गया और इनमें काफी स्वभाविक है कि गभरार थी इनको चिंत इनमें इस्टाब्रिश किया विश्वास भी दिलाया कि आप बिल्कु ठीक हो जाएंगे और ये अंदबाद इशनपूर के रहिश हैं उन्होंने अपना जो एक फीडबाक है उनका अनुभव कैसे रहा वो शेयर किया है और इसे देखके पता चलता है कि हमारे जो डॉक्टर् का कप्री परिस्तती है सब अभी इस यूद्ध में लडाई में सब बिल्कुल कोशिश करके दिन रात मेहनत कर रहे हैं और इसके बावजूर सब अपने पॉजिटिविटी के साथ इसमें लड़ रहे हैं ये हमारे वाकई COVID वारियर्स हैं जो सही मायने में कोशिश कर रहे है आज सवेरे सिविल होस्पितल के असमीता भवन में इन में से कई सारे नर्स और नए हमने पेशन्ट अटेंडन्स का भी रेकूट किया है रेट क्रॉस के संयूपत एक संकलन में रहके और वैसे ही मुनी सेवा आश्रम गुरच से भी ऐसे हमें पेशन्ट अटेंडन्स के साथ भी हमने आज मीटिंग की थी डॉक्टर्स के साथ नर्स के साथ और ये सब बड़े ही एक अच्छी भावना के साथ कोशिश कर रहे हैं कि दिन रात वहां काम करके अच्छे से पेशन्स का डिस्चार्ज रेट बड़े जल्दी से अच्छी चिकीटसा हो लोग घर वापस रोटे हैं और ये एक बयान दर्शना बेंद दे रही हैं जो आप सब देख सकते हैं नमशकार नमशकार बें 5 p.m. yesterday and 5 p.m. today Gujarat has recorded 364 positive cases of COVID 2019 we've had seven people who have unfortunately died with COVID as the primary cause of death there have been 22 other people who have also unfortunately died with an underlying serious co-morbid condition as the primary cause of death but they've also been infected with COVID and have succumbed to this illness today we've had as many as 316 people who have got discharged after successfully being treated for COVID 2019 of the total people who have tested positive so far 9268 9268 people we've had in all till now 3562 people who have got successfully discharged so the discharge rate is as high as 38.43 percent of the patients who are now active under treatment 5101 of them are stable either on room air or having oxygen while 39 of them are critical and under ventilatory care we have carried out as many as 1,22,297 tests so far and the tests carried out in the last 24 hours is 2,760 we have two other very positive pieces of news to share with you one is that the WHO solidarity trial which is going to be carried out in many centers across India and the BJ Medical College in Ahmedabad has been specially selected for it so the medicines for this ramdesivir which is a patented drug of Gillard USA has also been received by our teams today so we will be starting these trials from tomorrow we will also be having another medicine called interferon which will also be a part of this trial additionally there is a very very effective injection called tucilizumab so this has also been used in many patients across the state so far with very successful results those who have been critical and administering this injection has brought about a very good effective recovery so this has also been decided we've decided to go ahead and purchase this on a big scale so this process has also been started and it is already being administered in our hospitals we as we know Gujarat is giving a lot of emphasis on the Ayush medicines both for a prophylactic improvement of immunity and also for treatment so if you look at the number of cases from the 6th of March until now the total beneficiaries who have been given this ukara or amrit pay which is basically a hot con concoction which has a lot of Ayurvedic herbs that number is about a crore and 95,000 plus people have been given this hot ukara or concoction called amrit pay in order to boost the immunity we have also been distributing an Ayurvedic medicine called sham sham vati these tablets have been distributed to over 13 lakh 71,000 beneficiaries or people and similarly those of our people the general public who prefer homeopathic medicines for boosting their immunity have been given a medicine called arsenicum album it has been very very popular of potency 30 and as many as one crore 12,94,000 people have actually taken this medicine and this has been distributed this has been possible with the concerted efforts not only of our team members from the Ayush division of the health and family welfare department but also a very large number of local volunteers local representatives and other organizations which have very very happily come forward for this we want to end with a very heartwarming narrative by a young lady called darshna ben dinesh chauhan we will see her video on the 26th of april she was admitted along with her mother and brother who tested positive for covid after her father was first tested positive and admitted in the civil hospital the 1200 bed covid hospital at amdabad having been admitted there she narrates how she was very scared and she was very worried about this whole condition and how the local doctors doctors nurses treating her in the teens treating her at the civil hospital were extremely caring and how they also instilled a lot of hope and confidence in her and told her that she would get well soon she did recover and she's sharing her happy story she belongs to ishanpur ishanpur area of amdabad and we do hope that all these stories make us realize that there is no need to be afraid and no need to really have a sense of panic but we certainly ought to be extremely cautious we need to very strictly abide by all the rules all the do's and don'ts for covid such as hand wash wearing a mask ensuring social distancing and also trying to boost our immunity by doing all these simple measures which the ayush ministry has suggested and of course let's not forget to download the app called arogya setu which provides a very solid armor for all of us a security ring for each one of us thank you mo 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 mil mo झाल झाल